Radhe Radhe Radhe, Krishna Krishna Krishna, Jai ladoo Gopal ki, Jai Bal Gopal ki। आप सभी भक्तों का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज मैं दोस्तों आपको एक छोटी सी कथा सुनाऊंगी जो द्वापर युग से ली गई है, आप ज़रूर सुने। कथा द्वापर युग की सच्ची घटना है। द्वापर युग में एक बार एक मोर उड़ता हुआ द्वारिका पहुंचता है। उसके मन में यह भाव आता है कि मैं श्री कृष्ण भगवान जी के दर्शन करूं। वह मोर श्री कृष्ण भगवान जी के महल के द्वार पर बैठ जाता है और कहता है, हे गोपाल, हे गोपाल, हे माधव, हे माधव। श्री कृष्ण भगवान जी उसको दर्शन देने नहीं आते। इसी तरह वह रोज श्री कृष्ण भगवान जी को पुकारता। इसी तरह से दिन, हफ्ते, महीने और साल गुजर जाते हैं, लेकिन श्री कृष्ण भगवान जी उसको दर्शन देने नहीं आते। एक दिन वह बहुत निराश हो जाता है और रोने लगता है। एक कोयल आकाश में उड़ती हुई आती है और वह देखती है प्रभु के द्वार पर यह कौन रो रहा है। वह मोर के पास आती है और कोयल कहती है, मोर तुम क्यों रो रहे हो? मोर कहता है, हे कोयल, मुझे प्रभु के दर्शन करने हैं और मुझे एक वर्ष हो गया है प्रभु को पुकारते हुए, लेकिन प्रभु ने मुझे दर्शन नहीं दिए। कोयल कहती है, मोर तुम निराश मत हो, तुम मेरे साथ बरसाने चलो, राधा रानी बड़ी कृपालु हैं, वे तुम्हें प्रभु के दर्शन जरूर करा देंगी। मोर कोयल के साथ बरसाने चल देते हैं। वह बरसाने जाकर राधा रानी के मंदिर के सामने बैठ जाते हैं और कोयल कहती है, राधे राधे राधे। लेकिन मोर के मन में तो प्रभु बसे होते हैं। मोर वहाँ पर भी कहता है, हे माधव, हे माधव, हे गोपाल, हे गोपाल। राधा रानी ये शब्द सुनकर तुरंत दौड़ी चली आती है और कहती है, मोर तुम क्यों परेशान हो? मोर कहता है, राधा रानी तुम बड़ी दयालु हो, तुमने मुझे एक बार कहने पर ही दर्शन दे दिए और प्रभु के द्वार पर मुझे वर्ष हो एक वर्ष हो गया, प्रभु ने मुझे अब तक दर्शन नहीं दिए। राधा रानी कहती है, अब जाकर तुम श्री कृष्ण भगवान जी के प्रभु के द्वार पर कहना राधे राधे, तो प्रभु तुम्हें जरूर दर्शन देंगे। मोर ये सुनकर चला आता है और श्री कृष्ण भगवान जी के भवन के सामने बैठकर कहता है, राधे राधे राधे। ये राधे शब्द सुनकर श्री कृष्ण भगवान जी दौड़े चले आते हैं और मोर को दर्शन देते हैं और कहते हैं, मोर मैं आज मैं तुमसे प्रसन्न हूँ और तुम्हें दर्शन देने आया हूँ। मोर कहता है, हे प्रभु मुझे एक वर्ष हो गया आपके द्वार पर बैठे हुए, मैं रोज हे माधव, हे माधव, हे गोपाल, हे गोपाल कहता था, तुम आपने मुझे आज तक दर्शन नहीं दिए और आज राधे राधे कहने से ही आपने मुझे एक बार में दर्शन दे दिए। श्री कृष्ण भगवान जी कहते हैं, जब जब भी कोई भी किसी भी युग में राधे राधे पहले पुकारेगा तो मैं उस भक्त को अपनी शरणागत में ले लूँगा। और इसी तरह राधा रानी के द्वार पर जाकर जो भी है गोपाल हे गोपाल पुकारेगा तो राधा रानी उसको भी अपनी शरण में ले लेंगी। राधा रानी और श्री कृष्ण जी एक ही हैं, वो अलग नहीं हैं। भगवान जी मोर से कहते हैं, आज मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। तुमने एक वर्ष तक मेरी दर्शन के लिए मेरे द्वार पर बैठकर मेरे नाम का स्मरण किया है। आज मैं तुम्हारी भक्ति का तुम्हें फल देता हूँ, तुम्हें यह वचन देता हूँ। आज से मैं मोर मुकुट अपने शीश पर धारण करूँगा और इस युग में भी और आने वाले सभी युगों में लोग मुझे मुकुट, मोर मुकुटधारी भी कहेंगे और तुम्हारा नाम मेरे साथ हमेशा जुड़ा रहेगा। यह तुम्हारी भक्ति का फल है। इसी तरह से प्रभु की भक्ति करें जिससे कि प्रभु हमें अपनी शरणागत में लें और अपने दर्शन दें। राधे राधे राधे, कृष्णा कृष्णा कृष्णा, Jai ladoo Gopal ki, Jai Bal Gopal ki.